प्यार में किस हद तक जाना सही है और कहा स्टॉप होना चाहिए एक लड़की अपने से बड़े उमर के आदमी से प्यार करती है ये प्यार उसका अपसेशन बन जाता है आज के मारी स्टोरी, सेल्फ लव, सेल्फ डिस्ट्रक्शन इन सब बारे में बात ही करती है इसने एक सीरियस टॉपिक को बहुत ये अच्छे से हैंडल किया है आपको ये पस्टन आएगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक देखेगा वीडियो स्टार्ट करने से बहले मैं आप सब से रिक्वेस्ट करना चाता हूँ अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगता है, तो प्लीज इसे लाइक और कमेंट ज़रू कर दीजेगा इसे चैनलों को बहुत सपोर्ट मिलता है अभी नेक्स दरीके इस एक्स्प्लेशन को स्टार्ट करते है मूवी स्टार्ट होती है और हमारे मेन कैरेक्टर इसका नामे सीयो लो ये बहुत ही डिस्टरब थे आज ही उसका उसके बॉर्ट फ्रेंड के साथ ब्रेक अप हुआ था उसकी सब चीज़े फेक कर वो अपना गुसा निकाल रही थे ये सब चल रहा था तब ये उसे ऑनलाइन किसे का मैसेज आया एक स्टेंजर था वहाँ से कहता है मैंने सुना कि तुम बहुत ही ब्यूटिफुल हो सीयो लो गयती कि ऐसा कुछ भी नहीं है मैं हार्ट ब्रोकन हूँ वहाँ से वो स्टेंजर कहता है हार्ट ब्रोकन और ब्यूटिफुल सियोलो गैती किया स्टेंजर ने का तो गन्फरम हो गया कि तुम ब्यूटिफुल हो इस पर सियोलो स्माइल करती है और इसी तरीके से हमारा स्टेंजर और सियोलो इन दोनों के बीज में बात चाए सियोलो उसके बारे में हमें बताती है कहती है कि मैं नॉर्मल नहीं हूँ उसके स्कूल में ज़्यादा फ्रेंड्स नहीं है वो हमेशा से बहुत सेल सेफिशन थी जब वो 18 साल की हुई तो अकेली सिटी में मूँ हो गई थी वही उसने अपने आपको बरबाद किया था पर सियोलो ने हम से कहा इसके बारे में हम आगे बात करेंगे सियोलो उसके पैरेंट्स की फर्स बेटी थी इसके बाद बहुत सालों बाद उन्हें ट्विंस हुए थे इसी वज़े से सियोलो एस अ ओनली चाइल्ड उन्होंने रीज किया था उसे जो भी चाहिए होता था यह सब उसे वो दे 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 थे थे उसका बहुत खयाल रखते थे इसी वज़े से सियोलो को रिस्टिक्शन्स थे उसका ज़्यादा पढ़ाई में भी ध्यान नहीं था उसे अपने लाइफ को लेकर प्रॉल्लम्स थे जैसे वह मैं पता है उसे लगता है कि वो अजीब है इसी वज़े से अपने पैरेंट्स से वो बात करती है ने कहती है मुझे साइकोलोजिस के पास जाना है सबी इंडियन पैरेंट्स की तरह यह दोनों भी इसे जादा सीरेसली नहीं लेते है सीयलो और स्टेंजर इन दोनों के बीच में बहुत सारी कन्वरसेशन ओनलाइनी स्टार्ट होके इसके साथ बात करकर सीयलो को बहुत अच्छा लगता था एक दिन स्टेंजर सीयलो से पुछता है क्या तुम मेरे ग्रूप से मिलना चाहते हो यह सब लोग उसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है सीयलो उसे पुछती है अगर एक जगा पर तुमारा ग्रूप टूप रहा है और दूसरी जगा पर मैं हूँ तुम किसको चूस करोगे स्टेंजर कहता है आफकोस तुम्हें चूस करूँगा सिर्फ मुझे तुम्हें बजाना है पुरे ग्रूप को में नहीं बजा सकता सीयलो कहती है कि उसे अपने स्कूल में जादा मज़ा नहीं आता उसे स्कूल बदल नहीं है स्टेंजर कहता है तो बदल डालो यह सीयलो के लिए हाट था तो कहता है जो चीज़े हम लाइफ में करते नहीं यही हमारी biggest regret बन जाती है CLO ने अपने parents से कहा पर फिर भी हो माने नहीं उसने फिर school जाना ही बन कर दिया वो इसे new school में उन्हें डालना ही पड़ा वो hopeful थी कि school में उसकी friends बनेंगी वो अकेली नहीं रहेगी पूरी class में उसे कोई भी interesting नहीं लगा तो तीन लड़कों को group था जो अपने group में किसी को भी नहीं लिया करती थे एक दिन CLO ने उन्हें answer करने में help की तो वो भी उनकी friend बन गी एक दिन stranger CLO से पूछता है क्या तुम मेरी group और मुझसे मिलोगी CLO इस पर हा कहती है यहीं बात वो breakfast पर अपने parents से पूछ रही थे उसके parents उसके लिए वरीड थे ऐसे कैसे वो online मिले हो stranger से मिल सकती है CLO कहती है यह बहुत ही normal है वो जल्दी घर भी आ जाएगी mother और father ने दोनों मिलकर इसे strictly मना कर दिया father CLO से बहुत प्यार करते थे तो CLO ने उसे मना लिया कि please mother को भी समझाओ mother मान तो गई पर CLO जहा जा रही है उसके साथ mother भी आती है इस cafe में आने के बाद mother ने सब लोग को देखा क्यों किस तरह से है उसे safe लगा उसके बाद हो चली जाती है ये सारा गूरूप CLO को वेलकम करता है थोड़ी देरे में हमारा stranger जिसका नाम है अले हो ये भी वहाँ पहुचा इन दोनों ने एक दुसरे को देखा तो इनमें बहुत ही strong chemistry थी पूरे वक्द ये सिर्फ एक दुसरे को ही देख रहे थे थोड़े टाइम में CLO की जाने का टाइम हो गया अले हो उसके पास हाया उसके नेक पर kiss करता है इस kiss का नाम उसने sweet kiss रखा हुआ है उनके conversation में भी बहुत बार उसने use किया था यहाँ पर CLO की मदर उसे pick up करने के लिए face से वापस आगे तो उसे उसके साथ जाना पड़ता है CLO हमसे कहती है वो मुझसे 10 साल बड़ा था पर बीना किसी reason के मैं उसके प्यार में बहुत ही heart बड़ी CLO believe नहीं कर पाती अले हो इतना handsome है पर फिर भी उसकी कोई भी girlfriend नहीं वो उसे लिखती है कि दिन रात वो उसके बारे में सोचती रहती है वो उसे फिर से मिलना चाती थी इन्होंने मिलने के लिए एक जगा डिसाइड की उसने parents से का कि मैं मेरी friends के साथ जा रही हूँ रात पर वो वही रुकेगी फिर वो अले उसे मिली वो उसे बुश्चता है कि कहा जाना है वो कहती है तुम्हें जहाँ ठीक लगे वही लेकर चलो ये गाड़ी में बात करते है अलो पुश्चता है क्या कुछ आजजाइन था क्या तुम मुझे कुछ बताना चाहती थी से लो कहती है मैं सिर्फ तुम से मिलना चाहती थी इसके बाद अले हो से लो को उसके फ्रेंड के घर लेकर आया वो उसे पुश्चता है क्या तुम मेरी गर्फरेंड बनोगी से लो हा कहती है उसने फिर पूछा क्या तुम मेरी उमन बनोगी से लो पुश्चती है बात को समझ लेता है इसके बाद ये दोनों कंटिनियूस ने मिलने लग गए C.L.O. को अलेहो की कमपणी अच्छी लगती थी वो हमेशा उसे स्कूल के बाद लेने के लिए आया करता था अलेहो ने उससे कहा था किसी को भी पता ना चले कि उसके साथ रिलेशन्शिप में है एक बड़ा ट्रबल हो सकता था ये एक साथ टाइम स्पेंट करते थे मेक आउट करते थे पर कभी भी इंटिमेट नहीं हुए एक दिन C.L.O. की मदर ने उसका रूम चेक किया लेखो के बारे में C.L.O. हमेशा लिक कर रखती थी उनकी वीच में क्या क्या हुआ है ये सब कुछ उसके डायरी में था ये मदर ने पढ़ लिया और उसके साथ बात करती है कहती है कि अले हो को ने C.L.O. कहती है कि मैं मेरी बुक पर काम कर रही हूँ उसका कैरेक्टर है मदर को इस बात पर बिलिव नहीं हुआ कहती है अगर तुम्हारा बॉइफ्रेंड है तो उसके साथ तुम गुम भी सकती हो तुम टाइम स्पेंट कर सकते हो पर कभी भी उसके साथ इंडिमेट मत होना इसके बाद नेक सिन में यह दोनों मेक आउट कर रहे थे सियलो कहती है कि अब मैं रेडी हूँ अलियो ने उससे कहा था कि उसे हर्ड नहीं होगा यह जूट था वैस सियलो इस पर बिलिव करती है वो उससे कुछ भी कहता फिर भी वो मान जाती है क्योंकि उसके बहुत ही जादा प्यार में थी एक दिन इंटिमेट होने के बाद वो उससे कहे भी देती है कि वो तुमसे बहुत प्यार करती हो मैं तुम्हारा टैटू भी बनवा सकती हो उसने पूछा क्या तुम उससे प्यार करते हो अले हो मजाग मजाग में ना कह देता है एक दिन CLO अपने फ्रेंड्स के साथ थे साही फ्रेंड्स अपने रिलेशनशिप के बारे में बात कर रही थे CLO ने भी अपने रिलेशनशिप के बारे में सब कुछ बता दिया इसके बाद उसकी फ्रेंड उसे हिट करने लगे मुने लगा कि सियोलो एक अच्छी लड़की नहीं है वो बहुत ही अकिली बढ़ चुकी थी तो अलेओ से बात करना जाती थी पर अलेओ कहता है मुझे हर रोज बात करने के लिए टाइम नहीं होता मेरी जौब है तो मुझे कॉंसेंटरेट करना पड़ता है हम अलग-अलग सिटी में रहते हैं तो रोज मिल भी नहीं सकते हैं अलेओ ने दो दिन तक उसे बात नहीं की तो सियोलो ने उसे बहुत सारे वोईस मेसेजेस भेजी हुए थे विसे उस पर गुसा हो गया गयता है ये सब नहीं चलेगा तुम्हें अकेला रहना सिखना पड़ेगा अगर किसी काम से मुझे कही जाना पड़ा तो तुम क्या करोगी सियोलो कहती है मैं तुम्हारे साथ चलूँगी ये सब अलेओ को सही नहीं लगता इन बातों से सियोलो बहुत ही हार प्रोकन थी इनमें प्रॉलम्स था थी और फिर भी इनकी रिलेशन्शिप कंटिनू हुई एक दिन सियोलो अलेओ से भूशती है अगर मैं प्रिगनट होगी तो तुम क्या करोगे अलेओ कहता है तुम प्रिगनट नहीं होगी और हुई भी तु फिर भी वो कुछ भी नहीं करेगा सियोलो की एक्सपेक्टेशन थी कि अलेओ उसे एक्सेप्ट करेगा उसे शादी करेगा वो गुस्ता आओकर उसे कहती है कि मैं तुम से जिस तरीके से प्यार करती हूँ तुम्हें भी उसी तरीके से मुझसे प्यार करना चाहिए इन सब चीजों को अलेओ पुरी तरीके से इग्नोर कर देता है एक दिन गुस्ते में सियलो ने उसे मैसेज किया जिसमें लिखा था कि हमें तुम से नहीं मिल सकते तुम तुम्हारी तरफ से कोई भी commitment नहीं दिखाते जो सही नहीं है इसके बाद अलेओ ने उसे कोई भी message नहीं किया कोई call नहीं किया सियो को लगा कि उसने बहुत बड़ी गलती करती वो अलेओ को call करती है उसे sorry कहती है पर अले हो मानता नहीं, कहता है तुमने ही मुझसे बेरिक अप किया है एक रात बहुत बारिश हो रही थी, वैसे ही सियलो उसके पास आई अले हो उसके लिए डोर भी नहीं खोलता सियलो गहती है कि मैं बहुत सौरी हूँ, उससे गलती होगे प्लीज मुझे माफ कर दो, मुझे तुम्हें खोना नहीं है वो उसका बहुत टाइम तक वेट कर रही थी, पर लास तक अले हो ने डोर ही नहीं खोला सियलो अठरा साल की हुई, उसके बैरंस कही बाहर गए थे, तो बहुत बड़ी पार्टी उसने की इसमें अले हो को भी उसने बुलाया था, पर वो नहीं आया उसे आज कर कुछ भी सही नहीं लगता, वो लिटरली मरना जाती थी सब जीजों को लेकर वो इन्स्युक्र हो गई थे, स्पेशली अपनी बोड़ी वो फिर खाना का कर उसकी उल्ड़ी कर देती थी, जिससे उसका वेट ना बढ़ पाया उसे अपने लिए एक परफेक्ट बोड़ी चाहिए थी, अब अले हो से ब्रेक अप कियो है, उसे एक साल हो चुका है वो अब रहे नहीं पाई, एक दिन अले हो के घर पर पहुझ गई, वो उससे बहुझता है, तुम यहां क्या कर रही हो सियलो कहती है, एक साल हो चुका है, मैं अब तुमसे दूर नहीं रह सकती ये दोनों फिर किस कर लेते, तब ही अले हो की गल्फेन आके सियलो अले हो को कहती है, कि मैं बिलीव नहीं कर सकती, कि उसके लिए तुमने मुझे छोड़ा उससे कुछ भी चीज में इंटरेस्ट नहीं था, वो दिन भर एक ही जगा पर पड़ी रहती थी उसे स्कूल में ऐसे लिखने के लिए कहा गया, जिसमें उसने लिखा वो उसे किसी भी चीज में इंटरेस्ट नहीं है ये उसका ऐसे बहुत डिप्रेसिंग था, जिसमें अले हो के बारे में उसने सब कुछ लिखा था उसकी टीचरों से कहती है तुम्हें तेरबिस्ट के पास जाना चाहिए तुम्हें कोई ना कोई तो चीज अच्छी लगती हो कि जिसे जनरलिजम है, व्राइटिंग है इस पर CLO ने भी सोचा CLO ने इसके बाद पूरी तरीके से फूर छोड़ दिया वो कुछ भी नहीं खाती थी, वो सिर्फ जिन्दा रहे इसके लिए सब्लिमेंट लिया करती थी जिस तरीके से CLO करती है, उसी तरीके से और भी लोग होते है इन्हें बुली मिक कहा जाता है CLO ने फिर इन्ही लोगों के लिए एक वेबसाइट बनाई जिनसे वो बाते कर सके उसे लगता था, इससे वो अपना गोल अच्छी उकर पाएगी जो है परफेक्ट बोडी अभी भी हम देख सकते CLO और अले हो, ये दोनों मिलते रहते हैं एक दिन CLO जब अले हो के पास आई CLO उसे बुछती है, तुमारी गल्फेंड का क्या कहता है, उससे मैंने ब्रेक अप कर लिया है CLO इस पर बहुत चिट गए उसे एकस्पेक्टेर था, कि वो अले हो के साथ रहेगी पर अले हो खुद, किसी और के साथ जाकर रहने वाला है और वो भी उसकी गल्फेंड क्यालाव कोई और है उसे बोलती है, यह मैं बुली मिखो यानि क्यों खाकर उल्टी कर देती है अले हो कहता है, यह सब घटिया चीज़े बन कर दो CLO डिस्टब थी, तो अले हो के नाम का टैटू करवा लेती है एक दिन CLO ने अले हो को कॉल किया पर यह कॉल अले हो की फ्रेंड ने उठाया CLO सुनती है कि अले हो इसे बता रहा था कि उसे इग्नोर कर दो जिस तरीके से हमेशा अले हो इसे इग्नोर करता है उसी तरीके से इस बार CLO इसे इग्नोर करती है उसका कोई भी मैसेज, कोई भी कॉल का जवाब नहीं देती एक दिन फिर अले होई उससे मिलने के लिए आया रात में दोनों इंटिमेट हो रहे थे तब ये अले हो स्टॉप हो गया कहता है मैं अब तुम से अट्रैक्टर नहीं हूँ तुम बहुती ज़्यादा स्किनी हो चुकी हो इसी मुमेंट पर अले हो की फ्रेंड भी घर आ गई सुबा उने पर हम देखते हैं सियलो, अले हो और उसके फ्रेंड ये सब मिलकर ब्रेकफास्ट कर रहे थे सियलो को रिलाइज हुआ कि इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ तो है ये उसके लिए अनकमफरटेबल था वो फिर एक बच्ची के आवाज सुनती है ये बच्चा अले हो और उसके फ्रेंड का था इस सिचूशन बहुत ही वीर्ड थी अले हो का अपने फ्रेंड के साथ एक बच्चा है वो उसके घर में रहता है ये सब होने के बावजूद एक ओपन रिलेशन्शिप है सियलो अब 18 इयर्स की थी वो अपने पैरंस के साथ रहे ऐसा कुछ भी कंबल सरी नहीं था वो city में अपने फ्रेंड में रहने लग जाती है एक दीन जब वो अले हो के साथ थी तो उसे कहती है कि तुम अब मेरे साथ आकर रह सकते हो तुम्हें उसके साथ रहने की कोई भी जरूवत नहीं है अले हो कहता है कि मैं नहीं कर सकता CLO इस पर गुसा हो के वो जाती थी वो उसके फ्रेंड के साथ ब्रेक अप कर ले अले हो गयता है तुम बूरी तरीके से पागल हो तुम्हें हेल्प की जरूथ है वो यहाँ उसके साथ फिर से ब्रेक अप करकर चला जाता है CLO कुछ भी खाती नहीं थी तो अब उसे साइड इफेक्ट आना स्टार्ट हो गया एक दिन स्कूल में चक्कर आकर वो नीचे गिर गई उसके पैरंस को इन सब चीजों के बारे में पता चल गया उसे समझाते हैं तुम्हें हमारे साथ होस्पिटल आना चाहिए CLO इस पर मना कर रहे थे जैसे सब को चल रहा है उसी तरीके से चलने देना चाहती है उसने पूरी तरीके से रेजिस्ट किया उसके पैरंस माने नहीं उसे समझाते हैं तुम्हें साइकोलोजिस्ट के पास जाना चाहिए CLO ने कहा कि जब से मैं 15 साल की थे तब से बता रही हूँ मुझे साइकोलोजिस्ट के बाद जाना है पर आपने मुझे कोई भी हेल्प नहीं कि सब चीज़ों के लिए अपने पैरंस कोई ब्लेम करती है उसके पैरंस उसे रिस्टिक करते हैं कहते हैं तुम अकिली रह सकते हो पर हर रोज तुमें हमारे साथ होस्पिटल आना पड़ेगा उसे लगा कि उसका पूरा फ्रीडम चला जा चुका है वे से नॉर्मल खाना खाने का ट्राइक करती है पर खानी पाती है उसे पेट में बहुत दर्द हो रहा था ये सब देखकर उसके पैरंस को बहुत बुरा लगा नॉर्मल की लाइफस्टाइल से सियोलो फेस से तंग आ चुकी थी वो डारेकली घर से ही भाग गई अपने एक फ्रेंड के साथ रहने लग गई वो ड्रंक होती थी, कुछ भी खाती नहीं थी इसी तरीके से अपना लाइफस्टाइल उसने कंटिनू किया वो फिर से अलेओ को मिलने के लिए के अलेओ कहता है तुम्हारे पैरंस अभी अभी तुम्हें यहाँ ढूनते हुए आये थे यहाँ से तुम चली जाओ सीयोलो मान ने रहे थी कहता है जल्दी से चली जाओ वरना मैं पुलिस को बुलाओंगा एक दिन अलेओ के याद किये हुए वो बहुत जादा डिप्रेस्ट होके उसने नाइफस ली और अपने आपको कट कर दिया वो लेटर लिख कर जाती है कि मेरे डेट के बाद जादा गम में मत रहना मैं जिन्दा थी पर फिर भी मर चुकी थी इसके बाद मुवी में बहुत सारा टाइम गुजर चुका है सियलो सुसाइड अटेम से बच चुकी है वो हमसे कहती है मैंने ट्राय किया जिन्दा रहने का रीजन ढूनने का उसे बहुत सारे रीजन मिल गए उसने अपने बारे में एक चीज़ नोटिस की उसके रिलेशनशिप उसका खुद का पेन सिर्फ यही चीज़े उसे डिफाइन नहीं कर सकती वो ऐस परसन और भी बहुत सारी चीज़े है पेन हमेशा से रिलेटिव है उसका दर्थ कोई भी परसनली समझ नहीं सकता पर हर कोई इससे रिलेट कर सकता है क्योंकि कभी ना कभी हम सब हमारी लाइफ में पागलों की तरह प्यार में थे सियलो ने अपने डिप्रेशन से उपर उठने की स्टोरी अपने लाइफ के स्ट्रगल इन सब की एक बुक लिखी उसे हमेशा से ही राइटिंग में इंट्रेस था यह हमारी स्टोरी एक रियल लाइफ स्टोरी है इसके बाद वो एक बड़ी ओथर बनी वो अब उसके थर्ड बुक पर काम कर रही है वो सक्सेस्फुल हुई और उसे अब दो डॉटर्स है वो अपनी लाइफ में हैपी है अलेओं के साथ उसके रिलेशनशिप टॉक्सिक थी उसके लिए गलत था पर जैसे सेलो गहती है कि हम सब लोग कभी ना कभी पागलों की तरह प्यार में रहे है यह उसका वही एक्स्पिरियांस मुवी शेयर करती है हमें होप देख कर जाती है कि हमारी लाइफ में हमारे रिलेशनशिप के अलावा हमारे पेन के अलावा और भी चीज़े हैं जो हमें डिफाइन करती है इस मैसेज के साथ आज का वीडियो हम खतम करते हैं अगर आपको वीडियो चलागा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करतीजेगा मैं बहुत सारी मुविस लेकर आत रहते हो तो प्लीज इस चानल को सब्सक्राइब करतीजे और बेल नोटिविशन आइकोन दोने मत भूलेगा अब फिर से मिलेंगे और एक नमुविए के साथ तो ते लिए थैंक्यू आप अपने आपका ख्याल रखिये डोंट बी लाइक सीए लो